Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot 786। कैसे हैं आप लोग? आई होप खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, ये एक जनरल रीडिंग है, clactive रीडिंग है, टाइमलेस है पूरी तरह से। जब भी आपके सामने आती है कुछ ना कुछ गाइडेंस जरूर मिलेगा। हो सकता है किसी से रेजोनेट कर जाए, हो सकता है नहीं भी करे, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। ठीक है, जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो पसंद आता है डियर तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, या फिर कोई गाइडेंस मिलता है तो भी आप लाइक कर सकते हैं। ओके, सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत थैंक यू मेरे व्यूवर्स एंड सब्सक्राइबर। चलिए कार्ड्स क्या आते हैं हम देख लेते हैं। चलिए यहाँ से है फाइव ऑफ पेंटिकल्स। ओके, तो चलिए देखते हैं क्या क्या कार्ड निकला है। टेन ऑफ वॉन्ड्स। तो डियर फर्स्ट कार्ड तो ये निकला है कि इस रिश्ते को लेकर आपके पार्टनर की current feeling क्या है। बात करी जा रही है current feeling की, तो टॉपिक तो यही है current feeling के ऊपर। तो बर्डन फील कर रहे हैं, हो सकता है कुछ बातें आप लोगों के बीच में ख़राब हुई है, कुछ ऐसा सिचुएशन आया है, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है, कुछ बातें छुपाई गई थी, कुछ सिचुएशन हालात से ज़्यादा ख़राब हो गए आप लोगों के हालात, और यहाँ पर जिस भी कारण से आप लोगों के बीच में लड़ाई झगड़े हुए हैं या कोई हालात ख़राब हुए हैं डियर, तो मुझे उसकी वजह थर्ड पार्टी लग रही है। ये रिश्ता कहीं ना कहीं ख़त्म हुआ है या फिर इसमें कुछ बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हुई है, तो ये थर्ड पार्टी ही है जिसके कारण ये रिश्ता ख़राब हुआ है। पहले रिश्ता जो था बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन, बहुत ज़्यादा प्यार, बहुत ज़्यादा लविंग सी एनर्जी, पॉजिटिव रिश्ता था डियर, लेकिन ये थर्ड पार्टी के कारण कुछ जगलिंग चलने लगी और ये रिश्ता जो है कहीं ना कहीं ख़त्म सा हो गया है। हाँ, बैलेंस भी ख़राब हुआ है इस रिश्ते में। आपने काफ़ी बैलेंस बनाने की कोशिश करी थी पर ये रिश्ते में बैलेंस पूरी तरह से ख़राब हुआ है। ठीक है, कार्ड निकल चुके हैं डियर। साइन की बात करी जाए तो टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन है, तो डियर वृषभ, कन्या, मकर राशि है, और यहाँ पर है एरीज, लियो, सेजिटेरियस, मेष, सिंह, धनु राशि है, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस। तो डियर मिथुन, तुला, कुंभ राशि है। जो दिख रहा है वो मैंने आपको बता दिया है। यहाँ पर सबसे पहले आपके पार्टनर की बात करी जाए कि इस रिश्ते में current feeling क्या है उनकी, तो डियर वो जो पर्सन है वो ये सोच रहे हैं कि इस रिश्ते की सिचुएशन को कैसे सही किया जाए, कैसा कुछ किया जाए कि ये रिश्ता जो है फिर से बन जाए। यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि आप लोगों का रिश्ता जो है ख़त्म हो गया है, डेथ का कार्ड निकला है, बहुत ज़्यादा लोगों के बीच में बातें बंद हो गई है, बिल्कुल नो कांटेक्ट वाली सिचुएशन आ गई है। बहुत कम लोग ऐसे होंगे जिसके पार्टनर से उनकी बातचीत बंद हो रही है। पर डियर यहाँ पर ये दिख रहा है क्लियर तरीके से कि आपके पार्टनर ये सोच रहे हैं कि ये सिचुएशन जो चल रही है, जो भी रिश्ता उन्होंने ख़राब किया है या आप लोगों के बीच में कुछ प्रॉब्लम है, तो वो कैसे सॉल्व कर सकें, कैसे इस रिश्ते में क्लियरिटी लेके आएँ ताकि ये रिश्ता जो है डियर वो सही हो जाए। तो आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, जो भी प्रॉब्लम है डियर उनको कैसे हटाया जा सके, आपका पार्टनर ये सोच रहा है, इस रिश्ते पर काम करना चाह रहे हैं। ठीक है, क्लियर तरीके से दिख रहा है जो भी प्रॉब्लम है उसको दूर हटाना चाहते हैं, ये इस रिश्ते में काम करना चाहते हैं, कहीं ना कहीं आपके पार्टनर जो है विक्ट्री हासिल करना चाहते हैं, आपके साथ में लाइफ तो देखते हैं डियर। ऐसा लग रहा है इस सिचुएशन में एक तरफ आप हैं और एक तरफ कोई और, तो कोई और हो सकता है थर्ड पार्टी सिचुएशन हो, तो आपके बीच में थर्ड पार्टी हो सकता है, फैमिली है या फिर फ्रेंड्स है या फिर कोई भी हो सकता है डियर, जिसके कारण ये पार्टनर जगलिंग वाली स्थिति में दिख रहे हैं। ये कोई डिसीजन नहीं ले पाते हैं, दो दो थॉट्स इनके मन में समाते रहते हैं, बार बार दो दो थॉट्स में उलझते रहते हैं, एक तरफा ये बात नहीं करते हैं। लेकिन ऐसा लग रहा है एक तरफ आप हैं और एक तरफ थर्ड पार्टी है, तो ये चूज करना चाहते हैं कि मैं कहाँ जाऊँ। तो इनके मन में यही दिख रहा है, इनके लाइफ में जो प्रॉब्लम चल रही है, जो बातें चल रही है, जो दिक्कतें चल रही है, उससे बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं। इस रिलेशन के लिए ऐसा क्या करें कि इनकी लाइफ में फिर से न्यू स्टार्ट हो जाए, क्योंकि डेथ का कार्ड निकला है, रिश्ता तो रियल खराब हो गया है, खत्म कर दिया इस पार्टनर ने। अब ये सोच रहे हैं कि रिश्ते में ऐसा क्या करे कि आपका रिश्ता बन जाए। बर्डन फील कर रहे हैं उस चीज़ के बारे में, सोच रहे हैं, बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े भी कर रहे होंगे ये पर्सन आपसे, हो सकता है कि बात बात पर झगड़ रहे होंगे। तो ये एनर्जी मुझे बहुत ज़्यादा दिख रही है। नई शुरुआत तो चाहते हैं डियर, न्यू चेंज लेकर आना चाहते हैं, जिससे ये रिश्ता जो है थम सा गया था तो इसको स्टार्ट करना चाहते हैं। भले आप लोगों के बीच में कुछ लड़ाई झगड़े हुए थे, कुछ बातें खराब हो गई थी, तो डियर ये पर्सन अब क्लियरिटी के साथ में आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, भले बातें चाहे कुछ भी रही हो, पर ये पूरी तरह से आपकी तरफ आएंगे। अपनी लाइफ से कैसे हटाएं ये थर्ड पार्टी को, अगर इनकी लाइफ में थर्ड पार्टी है डियर, तो ये सोच रहे हैं कि कैसे ये अपनी लाइफ से उस थर्ड पार्टी को हटा, हटा सकते हैं ताकि आपकी लाइफ अच्छी हो सके और ये पार्टनर आपकी तरफ मूव कर सके, ये आपकी तरफ आना चाहते हैं डियर। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन मैरिड है, मैरिड सिचुएशन में फंसे हुए हैं या फिर बहुत ज़्यादा इनकी सिचुएशन जो है ख़राब चल रही है, वो उस सिचुएशन को ख़त्म करना चाहते हैं, एंड करना चाहते हैं और आपके साथ आएंगे ये पर्सन। न्यू स्टार्ट तो चाह ही रहे हैं डियर, आपको कैसे बताएं, क्या करें, क्या एक्सप्रेस करें, तो ये सारी चीज़ों के बारे में सोचते दिख रहे हैं। जो धोखा दिया है, जो आपको चीट किया है इस पर्सन ने, उसके बारे में भी सोच रहे हैं, मिस कर रहे हैं डियर, क्योंकि यहाँ से अट्रैक्शन का कार्ड है और ये ऐसा लग रहा है कि ये जो भी पार्टनर है बहुत ज़्यादा आपको मिस कर रहे हैं, इनको आपकी बहुत याद आ रही है। ठीक है, ये रिश्ता जो ख़त्म किया था, देखिए इस पार्टनर की आपसे कहीं बात नहीं हो रही है, उस बात का अफसोस है इन्हें, फीलिंग्स को हर्ट किया है इन्होंने, इस बात पर पछता रहे हैं, पछतावा हो रहा है। अब ये रिलेशन सही करना चाह रहे हैं, रियलाइजेशन हो रहा है इनको, उसके बाद इनको आपकी वैल्यू का पता चल रहा है, क्लियरिटी देना चाहते हैं डियर, चेंज लेकर आना चाहते हैं, सारे ऑप्टिकल्स जो इनकी प्रॉब्लम है उनसे बाहर निकलना चाहते हैं, क्योंकि कार्ड्स यही बता रहे हैं कि जो भी इनकी लाइफ में ये जगलिंग कर रहे हैं, जिस भी सिचुएशन में आपका पार्टनर फंसा है या फंसी है, तो वहाँ से बाहर निकलने के लिए ये पूरा जोर लगा रही हैं, क्लियरिटी देना चाहती हैं, चेंज चेंज का कार्ड है, चेंज लेकर आना चाहती हैं। सारे ऑप्टिकल्स जो हैं, जो रे, जो भी ऑब्स्टिकल चल रहे हैं इनकी लाइफ से, उनसे बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं। आपको लेकर ये एक गुड डिसीजन लेना चाहते हैं। इनकी पूरी नज़र डियर आप पर है, भले आपको दिखाते नहीं हो और आपसे बताते नहीं हैं, पर मुझे ऐसा लग रहा है कि जो भी पार्टनर है ना, इनका पूरी नज़र आपके ऊपर है। आपको लेकर स्ट्रेस ले रहे हैं, बहुत ज़्यादा तकलीफ में दिख रहे हैं, बहुत ज़्यादा दर्द में दिख रहे हैं ना। ये दोनों कार्ड यही बता रहे हैं कि ये इस चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं कि ये कैसे हालात को सही कर सकते हैं, कैसे इन सिचुएशन से बाहर निकल सकते हैं, जिस भी थर्ड पार्टी में फंसे हैं या फिर इनकी लाइफ में कुछ प्रॉब्लम है। अगर ये पर्सन मैरिड है और ये मैरिड लाइफ में फंसा हुआ है, डिवोर्स चाहता है, तो वो कैसे वहाँ से निकल सकता है, ये बातों को सोच रहे हैं। आपको लेकर स्ट्रेस तो ले रहे हैं डियर, आप कहीं मूव ऑन तो नहीं कर जाओगे, कहीं इनको छोड़कर तो नहीं चले जाओगे, बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, है ना। ऐसी फीलिंग्स आ रही है इनको कि इन्होंने आपके साथ में काफ़ी टाइम से बात नहीं करी है, आपसे मूव ऑन करके गए थे, छोड़ दिया था, तो इनको डर भी लग रहा है डियर कि आप कहीं आगे तो नहीं बढ़ गए, आप इनको छोड़कर तो नहीं चले जाओगे। आपको लेकर अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा जगलिंग वाली स्थिति दिख रही है, बहुत ज़्यादा सोचना विचारना कि क्या कर रहे हो आप, आप इनके साथ दोगे या नहीं दोगे, अब आप इन्हें एक्सेप्ट करोगे या नहीं करोगे, मतलब बहुत ज़्यादा जगलिंग वाली स्थिति दिख रही है। इस इंसान ने हमेशा आपको हर्ट किया है, ठीक है, हर्ट किया है। अब ये चाह रहे हैं कि आपको अपने साथ रखना चाहते हैं। खोने का डर हो रहा है ना डियर, खोने का डर है। इन्हें कुछ ना कुछ गाइडेंस मिल रही है, ऐसा लगता है यूनिवर्स इनको कुछ गाइड कर रहे हैं, उसके कारण ये पर्सन जो है अच्छी सोच में आ रहे हैं, पॉजिटिव सोच रहे हैं डियर, पॉजिटिव सोच रहे हैं, एक्शन ले सकते हैं, एक्शन यहाँ होके रहेगा। कॉल मैसेज भी काफ़ी लोगों को आ सकता है, बात हो सकती है, या फिर बहुत सारे लोगों की फीलिंग अपने पार्टनर से आप एक्सेप्ट कर सकते हैं कि वो पार्टनर आपको कुछ कह रहा है, या फिर आप अपनी फीलिंग्स उनसे शेयर करने वाले हैं। बहुत सारे लोगों को कुछ ना कुछ कमिटमेंट मिलता दिख रहा है, आपके पार्टनर आपको लव ऑफर कर सकते हैं, ठीक है। फैमिली वालों से बात करेंगे आपके लिए और ये दिख रहा है कि ये आपके लिए स्टैंड लेंगे। अगर इस रिश्ते में थर्ड पार्टी सिचुएशन थी तो डियर अब वो थर्ड पार्टी जो है उससे रिश्ता तोड़ने की सोच रहे हैं, उससे आगे बढ़ने की सोच रहे हैं, चाहे वो थर्ड पार्टी फैमिली हो, कोई भी हो डियर, ये आपकी तरफ एक मूव करना चाहते हैं, आपके लिए स्टेप लेना चाहते हैं, अपने जज्बात आपको बताना चाहते हैं, जो भी प्रॉब्लम है उन्हें सॉल्व करना चाहते हैं, सच्चाई के साथ आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, जो भी छुपा रहे थे वो सामने लेकर आएंगे, आपके सच, आपको सच्चाई बताएंगे डियर, क्या प्रॉब्लम है, क्या चल रहा है इनकी लाइफ में, क्यों ऐसा क्यों हुआ, इन्होंने क्यों दूरियां आपसे मेंटेन करी, ऐसी क्या वजह थी जो ये आपकी तरफ नहीं आ पाए, ये जहां भी फंसे थे ना वो सारी चीजें आपसे शेयर करने वाले हैं और ऐसा लग रहा है कि किसी मजबूरी में फंसे हैं। इस पर्सन ने आपसे क्यों दूरियां मेंटेन करी, क्यों डिस्टेंस बनाया, ये क्यों बैलेंस लेकर नहीं आ पाए इस रिश्ते में, ये सारी चीज़ें आपसे शेयर करने वाले हैं। मतलब ये बताएंगे अगर इनकी लाइफ में कोई थर्ड पार्टी थी तो ये वहाँ कैसे फंसे, है ना, ये सच्चाई को सामने लेकर आएंगे डियर और ये बताएंगे कि इनकी क्या मजबूरी थी, क्यों इन्होंने आपके साथ में ऐसा किया और ये इस रिश्ते पर जब काम करना चाह रहे थे तो ये आपसे दूर क्यों गए, क्यों इन्होंने ये बैलेंस को ख़राब किया, क्यों इनके मन में ये दो दो थॉट्स आए, है ना। ये तो बहुत पॉजिटिव सोच रहे थे आपके साथ में, आप दोनों ने ही बहुत अच्छा रिश्ता सोच के रखा था, आपकी तरफ ये पर्सन जो थे बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट थे, फिर अचानक से इनके अंदर इतना सारा ट्रांसफॉर्मेशन कैसे आ गया कि ये पर्सन जो है चेंज होते चले गए, आपसे दूरियां बनाते चले गए, आप दोनों के बीच में गैप आ गया, लड़ाई झगड़े हो गए, वो सारी पास की बातों को सोच रहे हैं, समझ रहे हैं, देख रहे हैं। पर अभी डियर ऐसी बात करी जाए उस पर्सन के दिल के हाल की, तो डियर उनका डिसीजन मैं आपको बता दूं, वो इस रिश्ते में काम करना चाहते हैं, बैलेंस बनाना चाहते हैं, जो भी लड़ाई झगड़े इन्होंने आपके साथ में किए हैं, ठीक है, उस पर वर्क करना चाहते हैं, वो सारे लड़ाई झगड़ों को दूर करना चाहते हैं, आपकी तरफ अट्रैक्शन फील कर रहे हैं, पॉजिटिव सोच रहे हैं, जो दो दो थॉट्स इनके मन में चलते थे ना उनसे बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं। अगर थर्ड पार्टी थी तो उसे रिलीज करना चाहते हैं डियर, सच्चाई के साथ आपके सामने आना चाहते हैं, इंतजार कर रहे हैं कि सब कुछ अच्छा हो जाए, सब कुछ अच्छा हो जाए। और कहीं ना कहीं इनकी विश है वो आपको पाना चाहते हैं, विक्ट्री हासिल करना चाहते हैं। आपको ना पा पाने का बर्डन इनको बहुत ज़्यादा फील हो रहा है। चलिए हम कुछ मैसेज के द्वारा देख लेते हैं कि क्या मैसेजेस यहाँ से निकले हैं, आपके पार्टनर आपको क्या मैसेजेस देना चाहते हैं। ओके डियर, तो यहाँ मैंने कुछ मैसेजेस निकाले हैं, आप देख लीजिए। अगर आपका कोई क्वेश्चन है, आपका कोई सवाल है आपके पार्टनर से, तो उसका आंसर यस है डियर। यहाँ नेक्स्ट कार्ड जो दिख रहा है वो है इफ यू बिलीव। तो 100% आपके पार्टनर यही कह रहे हैं कि उन पे बिलीव करें, उन पे भरोसा रखें। लिब्रा, तो डियर हो सकता है आपके पार्टनर या आप लिब्रा हो, ओके, एरीज हो सकते हैं डियर आप या आपके पार्टनर। लुक फॉर साइन, तो डियर हो सकता है कि इस पार्टनर को कोई ना कोई साइन मिल रहे हैं जो ये आपको बताना चाहते हैं, ठीक है। तो इनको कुछ ना कुछ यूनिवर्स साइन दे रही हैं या फिर कुछ साइन मिल रहे हैं। ग्रेट अंडरस्टैंडिंग डियर, तो आप दोनों के बीच की जो अंडरस्टैंडिंग है वो बहुत ग्रेट है। आपके पार्टनर ये समझ पाए हैं डिवाइन, तो कहीं ना कहीं डिवाइन इनको सपोर्ट कर रहे हैं, डिवाइन इनको आपकी तरफ पुश कर रहे हैं। फीलिंग्स, इनकी फीलिंग्स जाग रही है डियर, बहुत ज़्यादा अटैचमेंट, तो अटैचमेंट फील कर रहे हैं आपको लेकर। और नेक्स्ट कार्ड है रोमांस। मैंने कहा ना यहाँ से अट्रैक्शन भी है, रोमांस भी है, बहुत ज़्यादा बेटर। तो डियर ये आपके साथ में बेटर फील करते हैं, सेफ फील करते हैं आपके जो पार्टनर हैं। कैन आई कॉल यू, तो डियर ये आपसे पूछ रहे हैं can I call you, okay. Soulmate, तो डियर इनको ऐसा फील होता है कि आप दोनों का जो कनेक्शन है सोलमेट वाला कनेक्शन है। देखिए यहाँ से भी कार्ड निकला है ट्रांसफॉर्मेशन का, तो ये चेंज लेकर आना चाहते हैं। जो भी आप आपके रिश्ते की डेथ हुई है, आपके रिश्ते में बुराइयां हुई है, जो भी चीज़ें हुई है, उसकी डेथ होती दिख रही है और न्यू स्टार्ट होता दिख रहा है। अगर आप लोगों के बीच में नेगेटिविटी थी तो डियर वो नेगेटिविटी हटने वाली है। अमेजिंग कनेक्शन, आप ये कनेक्शन को अमेजिंग कनेक्शन की तरह फील करने वाले हैं। स्पेशल, ये पर्सन आपके लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल है या ये पर्सन आपको बहुत ज़्यादा स्पेशल मानते हैं, ठीक है डियर। तो कैंसर हो सकते हैं आपके पर्सन या आप, ओके। स्कॉर्पियो हो सकते हैं डियर, कुछ साइन निकले हैं यहाँ पर, कैंसर, स्कॉर्पियो और लिब्रा, एरीज, ठीक है। एक्वेरियस भी है, तो एक्वेरियस हो सकते हैं आपके पार्टनर। और परफेक्ट मैच, तो डियर आपके पार्टनर आपको परफेक्ट मैच मानते हैं, उनको ऐसा लगता है कि आप इनके लिए बने हैं और ये आपके लिए बने हैं। जेमिनाई हो सकते हैं आप या आपके पार्टनर। लियो हो सकते हैं डियर आप या आपके पार्टनर। फ्यूचर, तो डियर बहुत अच्छा कार्ड निकला है, तो ये पार्टनर आपके साथ में फ्यूचर की प्लानिंग कर रहे हैं। वेट फॉर मी, देखिए कितना लास्ट कार्ड, कितना ब्यूटीफुल कार्ड है, वेट फॉर मी। तो आपके पार्टनर आपसे कह रहे हैं कि वेट करिए, मैं आ रहा हूँ, मुझसे जो गलतियाँ हुई है उसके लिए मैं आपसे सॉरी बोलता हूँ, पर आपको मेरा इंतजार करना पड़ेगा, आप मेरे लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल हैं।
बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं। मैं आपके साथ में अपना फ्यूचर देखता हूँ, एक अटैचमेंट फील करता हूँ। आप मेरा रोमांस हैं, आप मेरे लिए बेटर हैं, आपसे अच्छा कोई नहीं हो सकता, आप मेरे लिए एक स्पेशल पर्सन हैं, ठीक है। तो ये आपके पार्टनर आपसे कह रहे हैं, यही इनकी current feeling है। आई होप आपको रीडिंग अच्छी लगी होगी, कुछ ना कुछ गाइडेंस मिला होगा। डियर अगर आपको कोई गाइडेंस मिला है, रीडिंग अच्छी लगी है तो प्लीज़ रीडिंग को लाइक कर दीजिएगा और जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक अपना ध्यान रखें, हैप्पी रहें, खुश रहें। Bye bye.